हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Informational Classes. आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार शिक्षक नियोजन के बारे में और आपको बतला दें कि जो 26 अगस्त से आवेदन लिए जाने थे वो अब 26 अगस्त से आवेदन नहीं होगा। कक्षा एक से आठ के लिए यानी प्राथमिक और उच्च प्राथमिक के लिए हम लोग बात कर रहे हैं। और यहाँ पे अधिसूचना जारी हो चुका है, शुद्धि पत्र जिसे बोलते हैं विभाग के द्वारा, यानी बिहार सरकार शिक्षा विभाग के द्वारा। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा फुल डिटेल्स में। आपको बतला दें कि अब कब से आवेदन होगा तो उसी के बारे में हम लोग जानकारी लेने वाले हैं। जैसे कि स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, आपको डायरेक्ट जो भी मेन डेट है यानी मेन तिथि है, महत्वपूर्ण तिथि है, उसी के बारे में आपको जानकारी देते हैं। आप देख सकते हैं इस वीडियो को रोककर भी यहाँ पे तो देखिए आवेदन प्राप्ति की जो तिथि है, पहले था आवेदन करने की तिथि वो 26 अगस्त था, लेकिन अब 18 नौ 2019 से आवेदन करना है आपको, यानी 18 सितंबर से आवेदन करना है और 17 दस 2019 यानी 17 अक्टूबर तक आपको आवेदन करना है, यानी 18 सितंबर से लेकर 17 अक्टूबर तक आपको आवेदन करना है। उसके बाद देखिए सूची, मेधा सूची तैयार किया जाएगा, मेधा सूची का प्रकाशन होगा 14 नवंबर को। उसके बाद इस पे आपत्ति कर सकते हैं 15 नवंबर से 29 नवंबर तक के बीच में इस आपत्ति का निराकरण किया जाएगा 4 दिसंबर को। फिर से मेधा सूची का जो अंतिम प्रकाशन होगा वो 7 दिसंबर को होगा। उसके बाद जिला द्वारा पंचायत प्रखंड मेधा सूची का अनुमोदन किया जाएगा इकतीस दिसंबर 2019 तक। लेकिन उसके बाद आपको नियोजन इकाई द्वारा मेधा सूची का जो सार्वजनिकरण होता है चार एक दो हज़ार बीस यानी चार जनवरी 2020 में चला जाएगा, वहाँ पे होगा। उसके बाद जो भी आवेदन आवेदक जो करे किए हुए हैं, जिनका अंतिम रूप से मेधा सूची में नाम आ जाएगा, उनका जो काउंसलिंग किया जाएगा वो 6 जनवरी से लेकर 13 जनवरी 2020 तक होगा, यानी 2020 में चला गया, अब उसमें आपका काउंसलिंग होगा। उसके बाद नियोजन इकाई द्वारा नियोजन पत्र निर्गत कराना होगा वो सोलह सोलह जनवरी 2020 से लेकर 20 जनवरी 2020 तक, यानी आपको अब जो लोग 2019 में शिक्षक बनने वाले थे वो अब 2020 में बनेंगे। आपको नियोजन पत्र अब 2019 में नहीं मिलेगा, 2020 में मिलेगा, वो भी जनवरी में मिला जाए मिलेगा आपको। क्या होगा नहीं होगा कुछ ऐसे रिलेटेड अपडेट आएंगे, फिर भी आपको जानकारी देते रहेंगे। इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।